ली चैटिलियर प्रिंसिपल अपना एकिलिब्रियम चाप्टर का एक टॉपिक है बहुत इंट्रस्टिंग है और क्वेशन्स भी आते हैं So Lee Chetlier Principle बोलता है कि अगर equilibrium पर आपने temperature को, pressure को, concentration या फिर volume को change किया तो reaction shift होगी उस direction के अंदर जहाँ पर उसके effect को कम किया जा सके अब कैसे, like मैंने क्या करा, equilibrium के उपर concentration of reactant को बढ़ा दिया अब reactant कब कम होगा, जब वो product के अंदर बदलेगा तो यानि कि अगर मैंने concentration of reactant को increase करा, तो मेरी reaction जाएगी forward direction के अंदर यानि product मेरा जादा बनना शिरू हो जाएगा अगर मैंने reverse किया, मान लिया, मैंने concentration of product को बढ़ा दिया तो product जादा, तो reaction कहा जाएगी, backward, यानि reactant वाली side पर मतलब product की concentration बढ़ाने से reactant जाएगी आपकी backward direction के अंदर ठीक, ऐसे ही और भी examples होते हैं, temperature का, concentration का, वो हम next वाली real के अंदर करेंगे